बिहार में हर दिन कोई ना कोई एक ऐसा मामला सामने आ जाता है जिसे सुनकर आपकी रूहें कांप जाएंगी। एक छोटी सी बात पर लोग एक दूसरे की जान लेने पर भी उतर आते हैं। बिहार के गोपालगंज से एक ऐसी घटना सामने आई है जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे, जहां घर पर बने खाने का टेस्टी ना होने पर ससुराल वालों ने बहू के मुंह पर खौलता हुआ पानी फेंक दिया। ससुराल में मौजूद सास और ननद ने मिलकर बहू के पूरे चेहरे पर खौलता हुआ पानी फेंका और उसका चेहरा झुलसा दिया। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। ये घटना गोपालगंज की है, जहां हर दिन कोई ना कोई ऐसा मामला सामने आ जाता है जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएं। यहाँ बहू ने जब टेस्टी खाना नहीं बनाया तो उसके ससुराल वालों ने उसके मुंह पर खौलता हुआ पानी फेंक दिया, जिसके बाद महिला बुरी तरह से जल गई और अपनी मुंह को छुपाते हुए अस्पताल पहुंची। इसके बाद अस्पताल में ही पीड़िता का इलाज चल रहा है। जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक गोपालगंज के इशरार अंसारी की शादी सिवान की रहने वाली मासूमा खातून से तीन साल पहले कराई गई थी। शादी के एक साल बाद ही पति नौकरी के लिए सऊदी अरब चला गया, जिसके बाद घर पर केवल इशरार अंसारी की पत्नी मासूमा खातून, इशरार अंसारी की मां और उनकी बहन रह गई। पीड़िता महिला मासूमा खातून के पति इशरार अंसारी के सऊदी अरब जाने के बाद महिला की ननद और सास दोनों ने मिलकर महिला को दहेज के लिए परेशान करना शुरू कर दी। पति के जाते ही सास और ननद मिलकर महिला को छोटी-छोटी बातों पर ताना देने लगी, जिसके बाद महिला ने जब एक दिन खाना बनाया तो सास और ननद को खाने का स्वाद पसंद नहीं आया, जिसके बाद मासूमा से दोनों झगड़ा करने लगी और देखते ही देखते इस झगड़े ने बड़ा रूप ले लिया। इसी दौरान सास और ननद को भी काफी गुस्सा आ गया। गुस्से में आग बबूला सास ने महिला के चेहरे पर उबलता हुआ गर्म पानी फेंक दिया, जिसके बाद महिला का चेहरा बुरी तरह से झुलस गया। घर में केवल सास और ननद होने की वजह से पीड़ित महिला को कोई अस्पताल भी नहीं पहुंचा रहा था, जिसके बाद महिला खुद अपने चेहरे को छिपाते हुए गंभीर हालत में अस्पताल पहुंची, जहां उसका इलाज कराया जा रहा है। इस घटना की जानकारी जब महिला के घर वालों को लगी, यानी कि मायके वालों को लगी, तो वे सभी लोग बेटी के ससुराल पहुंचे और इस पूरी घटना की जानकारी पुलिस को दी और मामले को लेकर एफआईआर भी दर्ज कराया है। इस मामले में पीड़िता महिला के मायके वालों ने पूरी घटना की जिम्मेवार सास और ननद को बताया है। मायके वालों ने पूरी घटना की जानकारी पुलिस को देते हुए मामले में जल्द से जल्द कार्रवाई करने की गुहार लगाई है। पीड़िता मासूमा खातून का पति इशरार अंसारी को भी मामले की जानकारी दी गई। सऊदी अरब में रहने की वजह से पीड़िता महिला का पति अभी घर नहीं पहुंच पाया है। जब तक पति नहीं पहुंचता तब तक पति के द्वारा लड़की के परिवार वालों को लड़की का ख्याल रखने के लिए अनुरोध किया गया है। इस विषय को लेकर आगे जो भी अपडेट्स आएगा हम आपको बताएंगे। बाकी आप गोपालगंज में हुए इस भयानक घटना के बारे में क्या सोचते हैं, साथ ही साथ गोपालगंज में हुए अजीबो-गरीब घटना के विषय में भी आपका क्या ख्याल है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और आगे की खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।